हालो दोस्तों कैसे हो आप सभी उमीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होगे और अच्छे से अपनी प्रिपेरिंग कर रहे होंगे दोस्तों फिजिक सेंसियार्टी क्लास 12 चेप्टर 5 में मैं सारा सैलूशन यहाँ पर पूरे चेप्टर 5 का करने वाला हूँ बिद पीडियप के यहाँ पर आपको देने वाला हूँ सभी चेप्टरों के पीडियप जो मैंने आपको पढ़ा दिये सारे चेप्टर के पूरे के पूरे पीडियप अब दिया करूँगा चेप्टर 5 का पीडियप इसके बाद मैं एक वीडियो और बनाऊंगा जिससे चेप चेप्टर 5 चुंब कि चुंब का तो यह झाट पिट ना चाहिते हैं पूरा चेप्टर हुए तो मैं सूँ श्टार्ट करते हैं हमारा आज का जो टॉपिक है भूँ चुम्ब की छेत्र के आवयों लिखिए तो आप बात आती है भूँ चुम्ब की छेत्र के आवयों क्या होते हैं इसके बाद है कि और उनके बीच संबंद का सूत्र स्थापित कीजिए तो दोस्तों मैं आपको यहां पर बता देता हूं कि इसके चुम्ब की छेत्र के क्या कहिए आवयों कहिलाते हैं और इनी पर आपका काम चल जाता है इसके बाद आप इनकी परिवासा आपको चुटकियों याद होने वाली है तो यहां पर सबसे पहले मैं एक क्योंकि हमारा कुश्चन कह रहा है उनके भूँ चुम्ब की छेत्र तो म कि मन लेता हूं मान लेता हूं दोस्तू यह कोई एक कि चुम्ब की छेत्र है मैं जले फीछ फोटा बनाने वाला हूं क्योंकि मेरे पास जगाए यहां पर बहुत कम है यह मैंने क्या मान लिए दोस्तों यह क्या है दुर्फ दाना ुक्य very कि मुझे एक यह मैंने एक यह बना दिया है यह ऐसनने की च्छेतर में दो मॉत्तर विद्सक्राइध न कीStake किन च्छेतर में कितने या मतर प्राओ बने की च्रद्सक्वालतना प्रnte की उचलकूत निवाला हों यहां पर मैंने बना दिया में पुल्ट यह क्याया वालीघ हूर Charove यहमोत्तल। इसके बाद हम यहां यहां पर थ्वाधर सा लाइनिंग कर देनी है वेडियो कोईक्ट करको कर देता हूं तो यहां पर वैं एक बात आपको बता देता हूं यह हमारा भागौली क्याम उत्तर हैं है यह हमारा एक इंगल बनेगा जिसको क्या कहेंगे क्या कहेंगा दोस्तों दिपाथ कॉंद दोस्तों आपको पता करना गी परीवासा क्या होते है क्यों कि जो होते है यह होतै है दिखबात का कखिजम बंता है नीस पर एक उत्र तरप्श ultimate कुम्राक लटका लटकाते हैं चुब्बक ही यहां पर है चुम्रा यह लटकाने वाला हूं एसी यहиля मैंने फिराइन और स चुम की सभाले इस इसका हूिसंता नाम दे मुख नाहुना पूरी तरह से बनकर तयार हो गया अब मैं आपको बता देता हूँ यह चुंबकी यह चुंबकी यह मोटर के बीच जो इंगल बनता है उसको हम थीटर से बेक्ट करते हैं और वहीं क्या कहलाता है नमन को यह फिर नतिकों एक ही बात है दोस्तों तो दोस्तों यहां पर मैंने तो इसके अदिक पूलों की परिवासा है याय पर संधाने वाला हूँ और मिल जाएगी सब्सक्राइब परिवासा में आपको समझाने हमाला हूं दिक्भपाथ कॉंछ तो आप सब्सक्राइब कि लिए क्या देखा यह उपर जो इस गूले और नीचे बनाए उसको आपने बनाया चुंब कि यहां पूरा है यह Бुशाय काट रहें वहीं पर बन तो आप कहेंगे किसी इस्थान पर चुम्बकी यामोतर और भागावलिक यामोतर के बीच बने कॉल को दिकपात कॉल कहते हैं दोस्तों आपको सब कुछ समझ में आने वाला है बस वीडियो के अंत तक बने रही है आप कहेंगे क्या बस सिंपल सा आपको कहना है यह देखी सकते हैं भागावलिक यामोतर मैंने आपको बता है चुम्बकी चहतर में दो यामोतर होते एक चुम्बकी यामोतर और यह भागावलिक यामोतर तो जहां पर चुम्बकी यामोतर और भागावलिक यामोतर आपस में म ओई दोस्तों कोई-बंडा क मवे नहीं टो मैं उससे पुझना जाओंगा क्या समझ में नहीं मैं आपको यह बता दिये चुम्ब की चेत्र में वियाूत्तर होते हैं कि निवास्तर कॉल कर दाता है थो इसकी परिमंदा हो जाएगी किसी इस ठांक पर भाग Scorpion पो और चुम्ब की यो मॉत्तAre के बीच बने कॉल को क्या कहते हैं दिकृफाद कोई कोई कि चैनल पर पहली बार आए हो तो यार सब्राइब जरूर करीगा क्यूंकि आपके एक लाइक से मैं मौटिवेट होता हूं तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ यह आप देख सकते हैं यह नतिकों है और यह जो हमारा यह है यह होरीजेंटल है यह नहीं कि कौन सा चाहतीज गटव है इसको हम बी एच से प्रदर्सित करेंगे किससे एच बी होता है चुम की छेतर आप जानते हैं तो यह हो गया बी चुम की छेतर अब यह ऊपर का जो गटव है उर्ध्वाधर गटव होता है हौरीजेंटल तो हारीजेंटल का हम पहला अच्छ ले लेंगे तो यह हमारा क्या कहला है उर्ध्वाधर गटव चुम की छेतर का उर्ध्वाधर गटव के यह जो देखेंगे तो यह च्छाहिज गटव होता है यह हमारा होता है को कि इसे हमारा यह चैटिज घटक रोद सब्सक्राइब होता है भी होता है इसलिए आप इसको बोलेंगे चुम्ब की च्छेत्र का 36 गटर इसके बाद यह मारा होता है यह वाली लाइन जो आप देख रहे हैं कि होता है इसके बाद मैंने बात कर लिए अभी 36 गटक हो जाईगा हो जे लेनी अब इसके बाद यह हमारा ही होता है उर्द्वाधर गटक कौन सा गटक दोस्तों उर्द्वाधर गटक अब उर्द्वाधर को वी से वेक्त करते हैं यह भी मैं आपको बता देता हूं कि वर्टिकल वर्टिकल मिन्स होता है उर्द्वाधर क्या होता है यह पर में भी का पर पर आती है न guiding की परिवाशन कैसे लिखें आप बोलेंगे किसी इस थान पर क्या बोलेंगे किसी इस थान पर यहां पर देख सकते हैं किसी स्थान है यह हमारा कायधोस्तों 36 गटक तो हम इसको बोल देगे अर्ध मींड इसलिए इसको बोलेंगे कि इसको बौल दिया इसको बोलेंगे कि किसी स्थान के 36 गटक और प्रत्वी पर लटकाई गई स्वी के बीच बने कौन को नतिकों अथवा नमन को कहते हैं उम्मीद है दोस्तों यह परिवासाब यह आपके समझ में आ गए होगी बस आपको कहना क्या आई है आप हॉरीजेंटल है मैं बहुत देर से आपको समझा रहा हूं यह हॉर और अब आज आते मिसकी डेरिवेशन पर बात कर लेते हैं अब हमको क्या करना है यहां से डेरिवेस्टन करना तो सबसे पहले मैं बता देता हूं आपको यह यहां तक का भी यह होगा इसके बाद यह हमारा भी है यह भी होई होगा वी मतलब वर्टिकल vartical का मतलब और्द्वादर और h मतलब Goddess Grand कराईगा हखार मुला होता है लंब बर्टे के करण तो यह हमारा दोस्तों उल्ла और यह लाएं और न यहां तक की जोगा और क्या है प्रत्वी का चेतर यह प्रत्वी के च्बति की मैंने क्यां से वेख्त किया यह भी मैंने आपको समझा दिया अब यहां से बीवी कोर्ट अप मान निकालेंगे तो निकल के आ जाएगा बी इशीन थीटर इसको मान लेंगे इसके बाद आप निकालेंगे सामने वाली जो फूझा होती है उसको हमेशा हम लंब मानते हैं यहां से जो आने कास θhte जब लिया को कास ठीटा नहीं होता है आधार वटे के करनल तो हमाया होता potrze के सामने वाली जो बुजा होगी दोस्तों इतनी चीज आपके समझ में आ गई होगी यहां से में बी एच की वेलू फाइंड कर लूँगा यहां से हमें निकल के आजाएगा बी इए कास थीटा इसे में माल लूँगा एक और दो का भाग दे देंगे क्योंकि जो हमारा फार्मुला होता है वह होता है उपर उर्ध्मिंस क्या कहेंगे दोस्तों याद करने की ट्रिक उर्ध्मिंस उपर यानि उर्ध्वाधरवटे छहती जोता है सवाल आपके आते हैं कभी कभार बाद में बताता हूं इसकी बात तो हम पहले नमबर क्या करेंगे एक कुछ सामी करां कि फर्ष्ट भागे सेके सेकेंड करेंगे तो मैंने याफ इसके बाद ये सेकेंड ये लिख लिए इस wiping लिक लिए इसका लिए को एक्क्यूल का इलगा दिए अब इसके बद्ञास हम धेगे बाद इसन हो जाक्ति ऑर ह हम Wochen का संभी कास थीटा हॉंге कॉसट और वा क्या हो जाना वाला है लो कि उन अगर यह फार्मूला आपको याद रहता है तो अच्छी बात है अगर नहीं याद रहता तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ अगर ऑवर फार्मूला होता है ओद्वाधर बया चैओ इस ओआ श्यातिज सो नहीं है काम उपया जाए उपर क्या होता है ओद्वाधर उन необход से बात करता हूं तो यहां पर ताइम ठीटा पर बराबर बीवी अपान बीएच मैंने निकाल दिया इसके बाद इसी कोईसन नंबर फस्ट और इसी कोईसन नमबर सेकंड को वर्क करके हम जोल देंगे क्या करेंगे दोस्तों एक बार मैंने समी करना एक और समी करना दो का समय करना स्कॉएर करूंगा तो यहां से मेरे पास हो जाएगा बीवी का होल स्कॉएर और करना चुकि अब यह वाला सम्य ओन लिए तरफ के पहले जो लेते हैं फिर इक्कॉल का साम लगाते हैं फैक ल कि बाद और यह जो दोनों तरफ के होंगे यह तरफ को एड़ कर लेग यहां से मैं जो है क्या लेए ले लूगा क्या लेया आप कामन क्यों ले लूंगा यह सारा प्रोसेस आपके समझ में आने वाला है बस आप वीडियो के अंद तक बने रहे तो हो क्या जाएगा यहां से हो जाएगा बीवी का स्कॉयर उसी प्रकार प्लस बीच का स्कॉयर और इकॉल टू में इधर से बीची का स्कॉयर कामल ले लूँगा तो मेरे पास बचे का क्या साइन स्कॉयर थीटा प्लस का स्कॉयर थीटा तो यहां से जो साइन स्कॉयर थीटा प्लस का स्कॉयर थ का square और यह हमारा क्या हो जाएगा 1 तो finally हमारा क्या believe3 का square बराबर वीवी का square प्लस बीदी Its Space तो उम्मीद दोस्तों यह जो मैंने करके दिखाया यही सें तूस friendship करती आना अए आपको इसमें अगर यह दित्ता कर देते हैं तो 5 मार्क आपको मिल जाते हैं ज्यादा टाइम आपको नहीं लेना है इसमें आपको पांच मार्क इस से कुष्चन 100% आएगा या फिर दो मार्क का नमन को आ सकता है दिखपात को आ सकता है या फिर यह आ सकता है इसकी जो PDF लिंक होगी वह डिस्किप्शन में डालने की कोशिस करूँग तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए गुड़ बाई